SBI ने दोस्तों टोटल 6100 पोस्टों पे दोस्तों अप्रेंटिसशिप रिक्रूटमेंट निकाला हुआ है, जो कि एक बहुत बड़ी बम्पर न्यूज़ है बैंकिंग एस्पायरेंट्स के लिए। लेकिन उनमें कई सारे यहाँ पे डाउट्स हैं कि उनकी सैलरी कितनी होगी और किस तरह से सिलेक्शन होगा, अप्रेंटिसशिप एक्चुअली होता क्या है, क्या क्या कराया जाएगा, क्या अलाउंसेज मिलेगा, किस तरह से सिलेक्शन होगा, ये तो मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है। तो बाकी सारी जो क्वेरीज है उसको मैं यहाँ इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। तो दोस्तों जैसा कि देख पा रहे हैं ये ऑफिशियल PDF है दोस्तों, ठीक है। इसमें मैंने ऑलरेडी दोस्तों इन्होंने डिस्कस करके आपको बता ही दिया कि 6 जुलाई से 26 जुलाई तक ये फॉर्म जो है अप्लाई करना है। आपने नहीं किया है तो कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा और मैंने डिटेल में वीडियो बनाया वो भी आप देख सकते हैं हमारे चैनल पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। जैसे कि देख सकते हैं कि स्टेट वाइज जो यहाँ पे वैकेंसी आई है वो आपको यहाँ पे दिखा दिया गया है। तो ये आप ध्यान में रखिएगा कि आप ये सेलेक्ट कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे आपको लैंग्वेज प्रोफिशिएंट होना चाहिए, लोकल लैंग्वेज। तो जो भी आप लैंग्वेज में प्रोफिशिएंट है उसी हिसाब से आप यहाँ पे फॉर्म भरें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों कि ट्रेनिंग का ड्यूरेशन कितना होगा। तो दोस्तों 2020 में जो निकाला गया था उसका 3 ईयर्स था, लेकिन इस बार जो है सिर्फ 1 ईयर का रखा गया है। देख सकते हैं ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग सिर्फ और सिर्फ 1 ईयर की है। अब स्टाइपेंड और बेनिफिट की बात की जाए तो 15,000 रुपये आपको दोस्तों पर मंथ स्टाइपेंड मिलेंगे इसमें, ठीक है। अप्रेंटिसशिप जो है दोस्तों not eligible for any other allowance and benefits, साफ साफ कह दिया है कि कोई भी अदर अलाउंस और बेनिफिट्स नहीं करेंगे। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है मैं बताना चाहूंगा VVIP। तो क्या होता है ये अप्रेंटिसशिप करने से आपको क्या फायदा मिलेगा, तो weightage and relaxation in recruitment of junior associate, यानी कि SBI clerk जो होते हैं दोस्तों उनको यहाँ पे वेटेज और रिलैक्सेशन मिलेगा given to the apprenticeship who have successfully completed the apprenticeship training in our bank. तो दोस्तों इस प्रोग्राम को पूरा करने के बाद आप जूनियर एसोसिएट के लिए आपको वेटेज दिया जाएगा और रिलैक्सेशन दिया जाएगा। तो बहुत सारे बच्चे जो सोच रहे हैं कि इसको करने के बाद क्या फायदा है, तो अदर जो भी बैंक्स हैं और सिर्फ SBI में भी जो है आप जूनियर एसोसिएट के लिए काफी ज्यादा उसमें आपको वेटेज मिल सकता है, क्योंकि ऑलरेडी आप सारे काम को जानोगे, आपने ट्रेनिंग ले रखी है, तो इसलिए इसके लिए आपको बेनिफिट मिलेगा। और जो भी फॉर्म निकलता है उसमें भी इसमें कई सारे यहाँ पे जो है कोटा रहता है इसका, तो उसके लिए आपको बहुत बेनिफिट होगा आगे, ठीक है। तो चलिए प्रोसीजर के बारे में मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है पिछले वीडियो में, तो मैं इसको रिपीट नहीं करूंगा। अब देखते हैं कुछ एक और इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे, खासकर बोल्ड लेटर्स में लिखा हुआ है दोस्तों कि SBI shall no obligation to offer regular employment to apprenticeship during and after the completion of apprenticeship period. तो आपको दोस्तों यहाँ कोई परमानेंट जॉब की वादा नहीं किया जा रहा है कि आपको जॉब मिलेगा ही मिलेगा, तो ये साफ साफ यहाँ पे कह रहे हैं, ठीक है। Can be relieve from the representative work area, एक साल का पूरा होने के बाद आपको वहां से रिलीव कर दिया जाएगा, आपको वहां से निकल जाना पड़ेगा और फिर आप आगे जाकर के अप्लाई कर सकते हैं। अगर job profile की बात करें तो आपको समझ लेना चाहिए ये कि आप अप्रेंटिसशिप हैं और यहाँ पे एम्प्लॉय नहीं है बैंक में कोई भी, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना है। फिर दोस्तों जो कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे उनको मल्टीपल टास्क करना पड़ेगा जो कि एडमिनिस्ट्रेशन लेवल पे होगा दोस्तों, जैसे कि फंक्शनिंग ऑफ the system, यानी कि आपको पूरा जो सिस्टम है बैंकिंग का कैसे काम करता है वो समझना रहेगा इस ट्रेनिंग पीरियड में, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल जॉब है दोस्तों, अच्छा जॉब है, ठीक है। आफ्टर सेल सर्विस जो है वो आपसे करवाया जाएगा, मेन टास्क आपका रहेगा। अब आफ्टर सेल सर्विस किस तरह से होती है, जैसे कि मान लो आपने किसी आपके बैंक ने किसी को लोन दिया तो वो लोन सही तरह से यूटिलाइज हो रहा है या नहीं हो रहा है, वो जाकर के आपको चेक करना होगा। जा जाके साइट विजिट करना पड़ेगा और चेक करना पड़ेगा कि हाँ जो लोन है वो सही तरीके से यूटिलाइज हो रहा है, उसमें कोई धांधली वगैरह तो नहीं हो रही है। इस तरह का काम आपको यहाँ पे काफ़ी दिया जाएगा। फिर कंटिन्यूअस एनालिसिस ऑफ परफॉर्मेंस भी जो है वो आपका देखा जाएगा यहाँ पर पे, ठीक है। All task assigned by the supervisor, जितने भी टास्क आपको सुपरवाइजर देंगे वो सारे आपको काम करना है। तो काफ़ी सारा मिसलेनियस काम रहेगा इसमें। और अच्छा बात है कि आपको काफ़ी सारे फील्ड का काम जो है एक जो बैंकिंग सिस्टम में होता है वो सीखने को मिलेगा अलग अलग। अब दोस्तों ये एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है उन एस्पायरेंट्स के लिए जो कि बैंकिंग सेक्टर में घुसना चाहते हैं। आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे एक्सपीरियंस मिलेगा, नॉलेज मिलेगा बैंकिंग ऑपरेशंस के बारे में, जो डेली टू डेली एक्टिविटीज़ होती हैं उनके बारे में पता चलेगा इस ट्रेनिंग पीरियड में। तो काफ़ी ज़्यादा आपका जो करियर एक्सपोजर है वो बढ़ेगा दोस्तों। और जो ये पे टेस्ट होता है दोस्तों, यानी जो सिलेक्शन प्रोसेस होता है वो सिंगल स्टेट एग्जामिनेशन पे होता है, यानी कि आपका जो कॉम्पिटिशन रहेगा वो स्टेट में ही रहेगा। तो ये आपके लिए काफ़ी, इसके लिए क्वालिफाई करना बहुत ही ईजी होता है। तो अगर आप इसमें घुसना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप जरूर से जरूर इसके लिए भी जरूर से अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। कोई और क्वेरी रहती है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैंने लगभग सारी क्वेरी जो है वो क्लियर कर दी है। दो वीडियोस मैंने इसके ऊपर बना दी है दोस्तों, ये एक रहा और दूसरा वीडियो जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक में होगा, या आप हमारे चैनल पर भी जाकर Guidely चैनल पर देख सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.